नमस्कार दोस्तों, good evening. CRESCENT EDUCATION CLASSES में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे प्राथमिक शिक्षक भर्ती के बारे में, यानी कि सहायक अध्यापक प्राथमिक। इसका दोस्तों अभी अभी रिजल्ट जारी हुआ है, तो जितने भी चयनित अभ्यर्थी उन सभी को शुभकामनाएँ। दोस्तों ये जिला रुद्रप्रयाग का रिजल्ट जारी हुआ है, इसके अलावा बागेश्वर का भी रहा है, लेकिन उसको मैं अगली वीडियो बनाऊंगा। तो आज की वीडियो में दोस्तों हम जानेंगे कि कितनी कट ऑफ रही और बीएड टीईटी में कितने ईयर वालों तक का नंबर आया। तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं लेटर है, प्रेषक है जिला शिक्षा अधिकारी प्रारंभिक शिक्षा जनपद है रुद्रप्रयाग, सेवा में निदेशक प्रारंभिक शिक्षा उत्तराखंड ननूर खेड़ा देहरादून। पत्रांक और विषय आप देख सकते हैं, सहायक अध्यापक प्राथमिक के पद हेतु अभ्यर्थियों की सूची काउंसलिंग हेतु अब विभागीय वेबसाइट पर अपलोड करने के संबंध में। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि भाई उपरोक्त विषय 2022 में प्रकाशित विज्ञप्ति के सापेक्ष काउंसलिंग हेतु अभ्यर्थियों की तृतीय प्रत्यक्ष सूची इस निवेदन के साथ प्रेषित की जा रही है कि आप संलग्न सूची को विभागीय वेबसाइट में अपलोड करने का कष्ट करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर दोस्तों एक चीज़ इंपॉर्टेंट है, देख लीजिए, कार्यालय जिला शिक्षा अधिकारी जनपद रुद्रप्रयाग से इस कार्यालय के विज्ञप्ति संख्या के द्वारा जनपद दो हज़ार जनपद रुद्रप्रयाग के दुर्गम क्षेत्र में राजकीय प्राथमिक विद्यालयों में सहायक अध्यापक ग्रेड तीन के 200 पदों पर नियुक्ति हेतु विज्ञप्ति जारी की गई। प्राप्त आवेदन प्राप्तों के सापेक्ष तृतीय वेटिंग लिस्ट की काउंसलिंग दिनांक 26 मार्च 2022 को कार्यालय जिला शिक्षा अधिकारी प्रारंभिक शिक्षा रुद्रप्रयाग में प्रातः साढ़े दस बजे से निर्धारित की गई है। ठीक है, तो 26 मार्च को दोस्तों आपकी काउंसलिंग होगी। ठीक है, सूची विभागीय वेबसाइट पर उपलब्ध है, अभी मैं आपको दिखाऊंगा। और विभागीय वेबसाइट पर प्रकाशित सूची में ऐसे अभ्यर्थियों को सम्मिलित नहीं किया गया है जिनके द्वारा विभिन्न कारणों से अपना नाम वरीयता सूची से पृथक करने हेतु अनुरोध किया गया है। ठीक है, तो उनका नाम यहाँ पर शामिल नहीं किया गया। विभागीय वेबसाइट पर उक्त प्रकाशित प्रत्यक्ष सूची में जिन अभ्यर्थियों का पात्रता गुणांक उसी वर्ग विषय श्रेणी में अधिक हो तो ऐसे अभ्यर्थी अपने शैक्षिक प्रशिक्षण एवं अन्य प्रमाण सहित निर्धारित तिथि को स्वयं उपस्थित रहेंगे। ठीक है, तो अगर आपको लगता है कि आपका गुणांक अधिक है तो भैया आप अपने शैक्षिक प्रशिक्षण और जितने प्रमाण पत्र सहित हैं उस उक्त तिथि यानी कि आप 26 मार्च को आप वहां पर उपलब्ध हो सकते हैं स्वयं शिक्षा अधिकारी प्राथमिक शिक्षा रुद्रप्रयाग में। ठीक है, इसके अलावा ऐसे अभ्यर्थी के बारे में फिर भविष्य में कोई भी आवेदन स्वीकार या दावे को स्वीकार नहीं किया जाएगा। और जितने भी लोगों का सिलेक्शन हुआ है वे उक्त तिथि में काउंसलिंग में अपने समस्त मूल प्रमाण पत्र यानी कि शैक्षिक प्रशिक्षण में स्थायी निवास प्रमाण पत्र, जान प्रमाण पत्र, अन्य प्रमाण पत्र की एक एक छाया प्रति सहित अनिवार्य रूप से उपस्थित होना सुनिश्चित करेंगे। ठीक है, तो एक चीज़ और देखना, विभागीय वेबसाइट पर अपलोड सूचियों को अंतिम सूची ना समझा जाए, क्योंकि अभी आपका थोड़ा सा अभिलेख सत्यापन भी दोस्तों होगा। तो चलिए एक बार सूची को देख लेते हैं और कट ऑफ जान लेते हैं। तो यह है दोस्तों लिस्ट। सबसे पहले सामान्य जाति में विषय है गणित। आप यहाँ पर देख सकते हैं कुल मिलाकर 10 अभ्यर्थियों का यहाँ पर चयन हुआ है।
और ये इनके डीएलएड में अंक हैं, देखिए डीएलएड वाले हैं, ठीक है। और C T T U T T में इनके अंक दिए गए हैं, ज़्यादातर इसमें सी टी टी वाले ही हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि भाई जो इनकी कट ऑफ गई है वो गई है एट्टी पॉइंट टू सिक्स, ठीक है। ध्यान रहे सभी डीएलएड वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो आपकी कट ऑफ गई है वो कितनी गई है, एट्टी पॉइंट टू सिक्स के अराउंड पर यहाँ पर गई है, ठीक है। इसके बाद बात करेंगे अगले इसके लिस्ट की, तो भाई गणित और जीव विज्ञान से जो अलग हैं, तो कुल मिलाकर यहाँ पर आप देख सकते हैं चार लोगों का यहाँ पर चयन हुआ है, ठीक है। और अगर इनकी बात करें, इनकी कट ऑफ की बात करें तो 82.43, ये देखिए सभी ये अभी डीएलएड वाले हैं, ठीक है। इसके बाद आगे जाके बढ़ेंगे तो यहाँ पर देखेंगे हम, देखिए विषय अंग्रेजी में देखेंगे तो यहाँ पर तीन अभ्यर्थियों का चयन हुआ है, ठीक है। आप यहाँ पर देख भी सकते हैं कि इनके जनपद के नाम क्या हैं, उधम सिंह नगर, हरिद्वार, हरिद्वार से हुए हैं, ठीक है। और लेकिन उन्होंने रुद्रप्रयाग के लिए भरा होगा, ठीक। तो यहाँ पर देखेंगे तो भाई seventy seven point seventy seven point three four, यहाँ पर seventy seven point three four इनकी कट ऑफ गई है। इसके अलावा विषय हिंदी की बात करेंगे तो यहाँ पर भी तीन अभ्यर्थियों का चयन हुआ है और इसकी जो कट ऑफ गई है वो गई है seventy three point one zero seven. अब बात ध्यान रहे यहाँ पर हम सब डीएलएड अभ्यर्थियों की अभी बात कर रहे हैं, ठीक है। इसके बाद बात करेंगे विषय सामान्य, तो सामान्य जाति के यहाँ पर दोस्तों पंद्रह लोगों का चयन हुआ है, ठीक है। दीक्षा रावत इसमें लास्ट हैं और यहाँ पर देखा जाए तो seventy seven point nine three three D El Ed वालों का भी दोस्तों इसमें चयन हो रहा है, ठीक है। इसके बाद बात करेंगे भूतपूर्व सैनिक की, तो उसमें सामान्य जाति के दो लोगों का चयन हुआ है, ठीक है। और यहाँ पर देखेंगे तो भैया seventy six point zero four, ठीक है, seventy six point zero four इनकी गई है। इसी तरह से अगर हम बायोलॉजी की बात करेंगे सामान्य जाति में, तो इसमें गई है seventy two point two three eight, जो कि आपके सामान्य जाति के लोग हैं, ठीक है। अब आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पर आ जाता है विषय जीव विज्ञान, फिर सामान्य जाति है, ठीक, लेकिन यहाँ पर यह है दोस्तों बीएड का, ठीक है, यानी कि बीएड टीईटी वाला। तो आप देख सकते हैं 2006, 2006, 2006 तक ही जा रहा है दोस्तों। लास्ट कट ऑफ जो गई है वो यहाँ पर अगर हम देखें तो जीव विज्ञान में बायोलॉजी में गई है भैया 55, कुल मतलब जो गुणांक है वो बैठा है 55.807 का, 2006 तक का यहाँ पर अभी नंबर आता हुआ दिख रहा है, ठीक है। 2006 ईयर तक का नंबर आया है। जाति सामान्य में अगर हम भूतपूर्व सैनिक की बात करेंगे तो भूतपूर्व सैनिक में बीएड 2014 तक वालों का नंबर आता है, लेकिन यहाँ पर जो कुल गुणांक है इसका 62.733। तो अभी तो बीएड में तो बीएड में तो हम देखेंगे कि भैया कौन सा नंबर वाइज है, ठीक है। अब एसटी की अगर दोस्तों हम बात करेंगे विषय गणित में, तो यहाँ पर आप देखेंगे कि भाई बीएड टीईटी की अगर हम बात करें तो 2006 तक का यहाँ पर नंबर आता हुआ दिख रहा है, ठीक है, एसटी में, है ना। ऐसे ही यहाँ पर दोस्तों एसटी में विषय गणित में फिर से अगर हम बीएड टीईटी की बात नहीं, ये डीएलएड वाले हैं, ठीक है, तो डीएलएड की बात करेंगे तो यहाँ पर सेवेंटी टू का हुआ है, एक ही का यहाँ पर चयन हुआ है, ठीक है। ऐसी एसटी में अंग्रेजी में फिर डीएलएड वाला देखिएगा तो यहाँ पर आप देखेंगे seventy three point zero six six, ठीक। इसके बाद फिर यहाँ पर सामान्य में अगर देखें तो अगर एसटी की बात करें तो तीन लोगों का यहाँ पर चयन हुआ है और जो अंतिम गई है तो ये देखिए sixty four point seven two two गई तक गई है, ठीक है।
बीएड में कितने ईयर वाइज गए हैं? चलिए ई डब्ल्यू एस का देख लेते हैं सामान्य रूप से। तो ई डब्ल्यू एस में जो दोस्तों सामान्य गई है तो यहाँ पर भी दोस्तों 2006 तक ईयर वालों तक का ही नंबर आया है 57.48 गई है, ठीक है। सामान्य की बात कर रहा हूँ, ठीक, सामान्य यहाँ पर जो सामान्य सब्जेक्ट की बात हो रही है, ठीक है। ई डब्ल्यू एस का अगर विषय गणित में देखें तो यहाँ पर डी एल एड वाले में ही अगर आप देखें तो 80.61 तक गई है डी एल एड में, ठीक है। ऐसे ही अगर हम बात करेंगे आर्थिक रूप से ई डब्ल्यू एस में, और यहाँ पर है गणित जीव विज्ञान से भिन्न सब्जेक्ट है, तो यहाँ पर भी 81 दोस्तों गई है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, बहुत सारी लिस्ट हैं, इसको एक एक करके जल्दी करके देख रहे हैं। अब देखते हैं ओबीसी में, ओबीसी अगर गणित की बात करेंगे और यहाँ पर सारे डीएलएड की बात करेंगे दोस्तों, तो कुल मिला के यहाँ पर आज छः अभ्यर्थियों का यहाँ पर चयन होता हुआ दिख रहा है और 78.807 यहाँ पर इनका गया है, ठीक है। ठीक, इसके बाद ओबीसी का फिर जो जीव विज्ञान से भिन्न है केवल एक अभ्यर्थी का चयन हुआ और 80.303 यहाँ पर अभी इसकी मेरिट गई है, ठीक है, यानी कि कट ऑफ गई है, ठीक, मेरिट नहीं मतलब कट ऑफ, ठीक है। ओबीसी में फिर यहाँ पर आप देख सकते हैं सामान्य में, ओबीसी में अगर सामान्य में देखेंगे तो यहाँ पर आपको फिर से डीएलएड वाले दिख जाएंगे, 76.947 तक गई है कट ऑफ, ठीक है। आगे देख चलेंगे, यहाँ पर ओबीसी का अगर आप अंग्रेजी में देखेंगे तो दो अभ्यर्थियों का चयन हुआ है, 76.913 यहाँ पर तक का सिलेक्शन हो गया है, ठीक है। इसके बाद बात करेंगे ओबीसी में जीव विज्ञान में, तो कुल दो अभ्यर्थियों का चयन हुआ है और इसमें काफ़ी कम जाती हुई यहाँ पर दिख रही है, 53.92 गई है, लेकिन ये दोस्तों क्या है आपका कम, मतलब कि ये B B A T T वाले हैं, ठीक है। तो 2006 तक वालों का इसमें नंबर आया है 53.92 में, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे, अनुसूचित जाति एससी के जीव विज्ञान में अगर आप देखें तो इसमें अनुसूचित जाति में दोस्तों 2007 तक का नंबर आ रहा है 56.336, ठीक है। कुल मिलाकर यहाँ पर तीन अभ्यर्थियों का यहाँ पर चयन हुआ है। एससी में फिर से देखेंगे गणित में, तो गणित में अगर आप देखेंगे तो ये फिर से बी टी ई टी वाले हैं, तो ये आप देखेंगे तो ये दिख नहीं रहा है, क्या है ये 2009 तक का इसमें चयन यहाँ पर दिख रहा है, ठीक है। 2009 ही है, ठीक, 2009, 2009 है ये, 2000, हाँ ठीक है, 2009 है ये। तो यहाँ पर आप देखिए 57.611 तक आपका दिख रहा है, ठीक है। और इसी तरह से अगर हम एससी में देखेंगे तो एससी में भी अगर आप देखेंगे तो 2006 तक का जहाँ पर जाता है, ठीक है, ये 2006 ही है आई थिंक, 2006 वर्ष तक का दिखता है 57.986, ठीक। बी एड टी टी की बात हो रही है, ठीक है। डी एल एड वालों का तो आएगा ही नंबर, लेकिन थोड़ा बी एड टी टी का मेन रहता है, ठीक है। और यहाँ पर भी देखें अगर आप विषय अंग्रेजी एस सी का अगर आप देखेंगे तो 69.025641 डी एल एड में दो अभ्यर्थियों का यहाँ पर चयन होता है, ठीक है, एस सी से, ठीक, एस सी। अच्छा चलिए अब आगे बढ़ेंगे, आगे लिस्ट है, देखिए फिर से गणित का एससी का देखेंगे, ठीक है। और यहाँ पर अगर आप देखें तो ये दोस्तों क्या है, एससी अगर आप गणित का देखेंगे तो यहाँ पर आपको दिखेगा जो डीएलएड है, डीएलएड में कुल मिला के पाँच अभ्यर्थियों के यहाँ पर चयन हुआ है और 71.229167 इसकी गई है, ठीक है। इसी तरह से जो जीव विज्ञान में एससी वालों का अगर आपको देखेंगे तो दो लोगों का चयन हुआ है और 59.0 ये डीएलएड वाले हैं, ठीक है, डीएलएड अभ्यर्थियों का यहाँ पर बताया जा रहा है, ठीक है। चलिए आगे देखेंगे। ऐसे ही दोस्तों अगर आपका एससी में सामान्य यानी कि जनरल वाला सब्जेक्ट होता है तो उसमें अगर आप देखें जो डीएलएड है तो कुल मिलाकर यहाँ पर 11 लोगों का इसमें चयन हुआ है और 67.4154 इसकी कट ऑफ गई है, ठीक है। तो दोस्तों ये था आपका आज का रिजल्ट। जितने भी चयनित अभ्यर्थी उन सभी को शुभकामनाएं। आपको काउंसलिंग में जाना है 26 मार्च को, तो उसके लिए आपको अभी से अग्रिम शुभकामनाएं, ठीक है। मिलते हैं अगली वीडियो में। अगली वीडियो में आपको बागेश्वर की बताता हूँ।